बिहार में नगर निकाय चुनाव फिर से टल सकता है। वजह है कि Supreme Court ने अपने 28 नवंबर के आदेश में बदलाव कर दिया है। दरअसल कोर्ट ने अपने फैसले में इकोनॉमिकली बैकवर्ड कमीशन को dedicated commission मानने से इनकार कर दिया था, जिसके बारे में हमने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था। अब Supreme Court ने उसे ही बदलकर एक्सट्रीमली बैकवर्ड कमीशन कर दिया है। Supreme Court में आदेश में सुधार के बाद इस पर राजनीति हो रही है। बता दें कि Supreme Court के आदेश के बाद ही राज्य निर्वाचन आयोग ने बुधवार की देर शाम नगर निकाय चुनाव की नई तारीखों का ऐलान कर दिया था, क्योंकि Supreme Court के आदेश के बाद राज्य निर्वाचन आयोग को चार हफ्ते में जवाब देना था Supreme Court को और सरकार को भी। और इस बीच जो है राज्य निर्वाचन आयोग ने बिहार में 18 और 28 दिसंबर को वोटिंग की डेट जो है वो तय कर दिया था। बिहार सरकार ने पटना हाईकोर्ट द्वारा रोक लगाए जाने के बाद ebc commission की रिपोर्ट के आधार पर ही निकाय चुनाव कराने का फैसला लिया था, लेकिन गुरुवार को Supreme Court की तरफ से आए नए आदेश के बाद बिहार में नगर निकाय चुनाव पर एक बार फिर से ग्रहण लग, लग सकता है। चूँकि गुरुवार को देर रात Supreme Court का आदेश आया है, तो ऐसे में बिहार राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से अभी भी कोई सूचना नहीं मिली है, लेकिन शुक्रवार को इस पर राज्य निर्वाचन आयोग फैसला ले सक ले सकता है। इस चुनाव पर राजनीति भी खूब हो रही है। 28 नवंबर को Supreme Court की तरफ से जब ऑर्डर आया था तो सुशील मोदी ने इस पर सवाल उठाए थे। तो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने बीजेपी नेता सुशील मोदी पर तंज कसा था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि सुशील जी आप छपाक रोग से बुरी तरह से ग्रसित हैं, माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश भी नहीं पढ़ते हैं, आदेश का कंडिका चार पढ़ लें। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अति पिछड़े वर्ग के आयोग के गठन पर रोक नहीं लगाई है, बल्कि आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग को समर्पित आयोग के गठन पर रोक लगाई है। अब सुशील मोदी ने Supreme Court के नए आदेश आने के बाद ललन सिंह पर तंज कसा है। सुशील मोदी ने अपने सोशल मीडिया पर लिखा है कि ललन सिंह छपास की बीमारी किसे है, पारा चार को गौर से देखिए, एक्सट्रीमली बैकवर्ड है कि नहीं। Supreme Court ने 28 नवंबर के आदेश में सुधार कर लिया है, अब सरकार क्या करेगी, ebc commission की रिपोर्ट का क्या होगा। बीजेपी के दूसरे नेता भी अपनी जमकर भड़ास निकाल रहे हैं। Supreme Court के नए आदेश के बाद आपको क्या लगता है कि बिहार में नगर निकाय चुनाव पर ग्रहण लग सकता है या फिर बिहार में नगर निकाय चुनाव होकर रहेगा? आपको क्या लगता है कि सरकार ने जानबूझकर जो है पिछड़े आयोग को ही जो है आरक्षण तय करने के लिए जो जिम्मेदारी दी थी वो एक सरकार की गलती थी, या फिर इस मामले पर सरकार ने जो किया वो सही किया? अपनी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।